नमस्कार दोस्तों, सुशांत सिंह राजपूत की न्याय की लड़ाई जो कि पिछले लगभग दो साल होने वाले हैं, वैसे तो दो साल चौदह जून को होता है, दो साल नहीं आ, कह सकते हैं कि अभी पौने दो साल हो रहे हैं। और इस इंसाफ की लड़ाई में पूरे देश पूरे विदेश से समर्थन मिला, सब लोगों ने एक होकर के इस लड़ाई को लड़ा। काफी लंबी लड़ाई चली, परंतु अगर हम देखें कि रिजल्ट क्या हुआ तो कुछ नहीं, क्योंकि इस मामले के जो आरोपी हैं वो आज भी बाजार में घूम रहे हैं और वो अपने जीवन को आगे बढ़ाने के लिए bollywood में फिल्मों से लेकर के टीवी सीरियल से लेकर के हैदराबाद से लेकर के कोलकाता तक ये सब लोग फिल्मों की खोज में घूम रहे हैं। मैं बात कर रहा हूं Rhea चक्रवर्ती की। Rhea चक्रवर्ती इस मामले में बहुत बड़ी आरोपी है और उसके खिलाफ सबूत भी मिले कि उसने पंद्रह करोड़ रुपए ट्रांसफर करा लिए। कंपनी बना करके उसने अपने भाई को डायरेक्टर बना करके और पैसे किस प्रकार से सुशांत सिंह राजपूत के अकाउंट से ट्रांसफर कराए गए ये सबको पता है। इसमें कहीं कोई छुपी हुई बात नहीं है। हर एजेंसी को यह पता है कि फाइनेंशियली फ्रॉड हुआ है और उस फ्रॉड में Rhea चक्रवर्ती, शौविक चक्रवर्ती और इनके पिता ये सब लोग शामिल हैं। और फ्रॉड दिख रहा है, कंपनी क्रिएट की गई, कंपनी में पैसा लगा सुशांत सिंह राजपूत का और कंपनी के डायरेक्टर बने थे ये सब लोग। लेकिन धीरे धीरे ये एक साजिश थी और इस साजिश में ये दिखाने की कोशिश की गई थी कि हम बिजनेस करेंगे, लेकिन बिजनेस की आड़ में पैसे को लेना, पैसे के साथ धोखाधड़ी करना, ये इनका पूरा प्लान था। और इस प्लान में ये सारे भाई बहन, पिता माता, पूरी फैमिली सब सक्सेस भी हुई। लेकिन मैं जो बात कहना चाहता हूं कि ये बातें जांच एजेंसियों ने भी कहा तो, लेकिन फाइनेंशियली जो फ्रॉड हुआ इस मामले में अभी तक गिरफ्तारी क्यों नहीं हुई? किसी भी प्रकार का फ्रॉड होता है, चाहे वो फाइनेंशियली फ्रॉड हो, चाहे कोई किसी और तरीके का फ्रॉड हो, इसमें तुरंत ही आरोपी को गिरफ्तार किया जाता है और आरोपी के खिलाफ मुकदमे बनाए जाते हैं। लेकिन सुशांत सिंह राजपूत मामले में Rhea चक्रवर्ती और उसके भाई ने जो फ्रॉड किया पंद्रह करोड़ रुपए का, साथ ही साथ फ्रॉड तो और भी थे, लेकिन जो छोटे फ्रॉड थे, अगर वो छोटे जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस हुए, इनके पैसे पे विदेश घूमे गए, उन सबको अगर छोड़ भी देते हैं तो ये जो कंपनी बना करके फ्रॉड किया गया इसमें कोई गिरफ्तारी नहीं हुई, अभी तक नहीं हुई। बातें तो बहुत होती हैं कि एजेंसियां जांच कर रही हैं, कई मामले कई एंगल पे जांच कर रहे हैं, बहुत सारे चीजें देख रहे हैं, लेकिन एक्शन के नाम पे ज़ीरो। जब पैसे का फ्रॉड किया गया, ये प्रॉपर सबूत मिला है और ये बातें एजेंसियों की तरफ से आई थी कि कंपनी बना करके किस तरीके से पैसे का ट्रांजैक्शन करके उसके बाद फ्रॉड किया गया, तो क्यों नहीं गिरफ्तारी हो रही है, क्यों नहीं इसमें जांच हो रही है? हर तरफ इतनी चुप्पी क्यों है? और Rhea चक्रवर्ती जो कि अब अपने आप को बिल्कुल मॉडल बना करके फिल्मों में काम ढूंढ रही है और तरह तरह के फोटो छपवा रही है, कभी इंस्टाग्राम पे, कभी फेसबुक पे, कभी ट्विटर पे, जहां भी उसका मन हो रहा है वहां पे वो फोटो फेंक रही है कि लोग देखें और लोग ये कहें वाओ लुकिंग गुड। और ऐसे कमेंट्स भी आ रहे हैं कुछ ऐसे जो हमारे देश में ऐसे लोग रहते हैं जो कि ऐसे कमेंट्स भी करते हैं कि लुकिंग गुड, नाइस, वाओ, ये सब बातें करते हैं क्योंकि उन्हें सिर्फ और सिर्फ Rhea चक्रवर्ती को वो देख रहे हैं, लेकिन उसके पर्दे के पीछे जो गेम चल रहा है उसके बारे में एजेंसी क्यों चुप है? कार्रवाई होनी चाहिए और हम तो आवाज तब तक उठाते रहेंगे जब तक इंसाफ नहीं मिलता। प्लेटफॉर्म मेरे पास बहुत सारे हैं, ट्विटर हो, यूट्यूब हो, इंस्टाग्राम हो, जहां मर्जी होगा वहां उठाऊंगा और अगर जरूरत पड़ेगी तो हम सब मिलकर के फिर से एक बार ग्राउंड पे उतर करके बड़ा आंदोलन करेंगे। जय हिंद, जय भारत।